जादूई किताब का रहस्य गाउं के एक कोने में एक छोटा सा घर था, जिसमें नीतू अपने परिवार के साथ रहती थी. नीतू एक जिग्यासू और कलपना शील लड़की थी, जिसे कहानियों और किताबों का बहुत शौक था. लेकिन गरीबी के कारण उसके पास नई किताबें खरीदने के पैसे नहीं थे. एक दिन, जब वह अपने पुराने और धूल भरे पुस्तकाले में किताबें ढून रही थी, उसे एक अजीब सी पुरानी किताब मिली, जिस पर सोने के अक्षरों से लिखा था, जादूई किताब जो होश उड़ा दे. नीतू को उस किताब को देखकर अजीब सा एहसास हुआ, लेकिन उसकी जिग्यासा उसे रोक नहीं पाई. उसने किताब खोली, तो उसमें से अचानक एक तेज रोशनी निकली, और वह सीधे किताब के अंदर खींच गई. जब नीतू ने अपनी आँखें खोली, तो वह खुद को एक अलग ही दुनिया में पाया. वहाँ पेड बोल रहे थे, जानवर बातें कर रहे थे, और आसमान में अजीब रंगों की बारिश हो रही थी. यह सब देखकर नीतू के होश उड़ गए. इस दुनिया में नीतू की मुलाकात एक जादूगर से हुई, जिसने उसे बताया कि यह किताब हर किसी के सपनों को सच कर सकती है. लेकिन इसके साथ एक शर्त थी, जो भी इस दुनिया में आएगा उसे एक परीक्षा से गुजरना होगा. नीतू को यह जानकर थोड़ा डर लगा, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी. जादूगर ने उसे तीन कठिन सवाल पूछे. पहले सवाल में नीतू को खुद की सबसे बड़ी कमजोरी को पहचानना था. दूसरे सवाल में उसे अपने दिल की सबसे बड़ी चाहत बतानी थी. और तीसरे सवाल में उसे किसी और के लिए कुछ त्याग करने को कहा गया. नीतू ने इमानदारी से जवाब दिये. उसने बताया कि उसकी सबसे बड़ी कमजोरी उसका डर है. उसकी सबसे बड़ी चाहत अपने परिवार की खुशहाली है और वह अपनी पसंदीदा किताबें छोड़कर अपने भाई बहनों की मदद करना चाहती है नीतु की इमानदारी और साहस देखकर जादुगर बहुत प्रभाविद हुआ उसने नीतु को उस जादुई दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा उपहार स्वरूप दे दिया एक पन्ना जो उसकी इच्छाओं को सच कर सकता था जब नीतु घर लोटी उसने उस पन्ने की मदद से अपनी पढ़ाई पूरी की और एक सफल लेखिका बन गई उसने अपनी कहानियों से नकेवल अपनी बलकी अपने पूरे गाव की जिन्दगी बदल दी इस कहानी से यह सिखने को मिलता है कि अगर हम अपने डर का सामना करे और इमानदारी से अपने सपनों का पीज़ा करे तो दुनिया की कोई भी ताकत हमें सफल होने से नहीं रोक सकती हर किसी की जिन्दगी में एक जादूई किताब होती है बस उसे पहचानने और उसका सही उप्योग करने की जरूरत है